हम सभी के पास कुछ न कुछ संग्रह जरूर होता है, जैसे कि किताबों का संग्रह, डाक टिकटों का संग्रह, सिक्कों का संग्रह, और बच्चे ज़्यादातर कंचे तो ज़रूर खेलते हैं, तो आपके पास ये संग्रह तो ज़रूर होता होगा। तो इस तरीके से रंगीन कंचों का भी संग्रह हो सकता है। तो दैनिक जीवन में जिस तरीके से हम संग्रह करते हैं, गणित में भी ऐसे संग्रह होते हैं, जिसे समुच्चय के नाम से या समुच्चय सिद्धांत के नाम से जाना जाता है। लेकिन यह आम संग्रह से कुछ हटके होता है, इसमें कुछ विशेष गुणधर्म एवं कुछ विशेषताएं होती है, जिसका कि अध्ययन हम इस पाठ में करने वाले हैं। तो इस पाठ में हम जो पढ़ेंगे वो कुछ इस तरीके से है। पहले हम देखेंगे समुच्चय की परिभाषा, समुच्चय का निरूपण, इससे संबंधित प्रश्न, और फिर आगे चलेंगे समुच्चय के प्रकार पर, जहां पर आप देखेंगे परिमित समुच्चय, अपरिमित समुच्चय, एकल समुच्चय, रिक्त समुच्चय, समान समुच्चय तथा तुल्य समुच्चय, और इससे संबंधित हम कुछ प्रश्न हल करेंगे। फिर आगे चलेंगे हम उपसमुच्चय पर, फिर उचित उपसमुच्चय, सार्वत्रिक समष्टि या फिर यूनिवर्सल सेट पर। फिर उसके बाद देखेंगे हम घात समुच्चय, जो कि सबसे बड़ा समुच्चय होता है। फिर अंतराल आर के उपसमुच्चय के रूप में, अपने आर या फिर वास्तविक संख्याओं का समुच्चय या फिर संख्या रेखा आपने देखा होगा, उसके हम कुछ सेगमेंट्स लेंगे, उसे हम उपसमुच्चय के रूप में किस तरीके से प्रदर्शित करते हैं ये भी हम आगे देखेंगे। फिर हम चलेंगे वेन डायग्राम पर, जो कि एक चित्रात्मक प्रतिरूपण होता है समुच्चय का। पूर्व में आप जिस तरीके से जोड़ना, घटाना, गुणा, भाग संक्रिया करते हैं, उसी तरीके से कुछ संक्रियाएं समुच्चय सिद्धांत पर भी परिभाषित है, जैसे कि दो समुच्चयों का संघ, जिसे यूनियन ऑफ टू सेट्स भी कहते हैं, फिर सर्वनिष्ठ या फिर इंटरसेक्शन, असंयुक्त या डिसजॉइंट सेट्स, और फिर सममित अंतर या फिर symmetric difference of two sets. इन सभी अवधारणाओं को देखते हुए हम इससे संबंधित कुछ प्रश्नों को हल करेंगे और फिर हम पहुंचेंगे इसके गुणधर्मों पर, और फिर अंत में हम देखेंगे इससे संबंधित व्यवहारिक प्रश्न। बच्चों, पिछली कक्षा में आपने आंकड़ों के बारे में पढ़ा है, जहां पर आपने आंकड़ों को चार्ट, पाई चार्ट या फिर ग्राफ के रूप में प्रदर्शित किया था। इससे हम किसी भी आंकड़े की मूल प्रवृत्ति को बड़े आसान तरीके से समझ सकते हैं। उसी प्रकार वेन डायग्राम या फिर वेन आरेख समुच्चय का एक चित्रात्मक प्रतिरूपण है, जिसमें हम बड़े आसान तरीके से किसी समुच्चय को निरूपित कर सकते हैं, या फिर दो या दो से अधिक समुच्चय किस प्रकार एक दूसरे पर निर्भर है या उसके बीच में क्या संबंध होते हैं, इसे भी बड़े आसान तरीके से समझा जा सकता है।
गणित की विभिन्न शाखाओं में आप समुच्चय सिद्धांत का उपयोग देखेंगे, जैसे कि संबंध, फलन, त्रिकोणमितीय, ज्यामिति, अनुक्रम, प्रायिकता इत्यादि। आइए अब हम कुछ समूहों के बारे में विचार करते हैं। पहला है अंग्रेजी वर्णमाला के स्वर अर्थात ए ई आई ओ यू.
दूसरा समूह है दस से कम विषम प्राकृत संख्याएं, अर्थात एक, तीन, पांच, सात, नौ। भारत के राज्यों के नाम। और चौथा है भारत की नदियां। तो हमने ये जो चार अलग-अलग समूह देखे थे, इसमें हम यह कह सकते हैं कि प्रत्येक समूह सुपरिभाषित वस्तुओं का संग्रह है। यहां हम प्रमाण के साथ कह सकते हैं कि दी हुई वस्तु उस समूह का सदस्य है अथवा नहीं। अब हम उन समूह के बारे में विचार करते हैं जिसके सदस्य स्पष्ट अथवा प्रमाणपूर्वक अपनी सदस्यता परिभाषित नहीं कर पाते, जैसे कि किसी कक्षा के मेधावी छात्रों का समूह, विश्व के वैज्ञानिकों का समूह। इन उदाहरणों में प्रत्येक व्यक्ति का अभिमत भिन्न-भिन्न हो सकता है। यह किसी मानक परिणाम पर आधारित नहीं है। दूसरे शब्दों में ये जो उदाहरण हमने लिए हैं, ये जो कथन है यह सुपरिभाषित नहीं है। तो इस प्रकार हम समुच्चय को परिभाषित कर सकते हैं। अलग-अलग सुपरिभाषित वस्तुओं के संग्रह को समुच्चय कहते हैं। अब समुच्चय के कुछ नियम हैं जिसे हम देखते हैं। उसमें से पहला यह, समुच्चय में अवयवों की पुनरावृत्ति नहीं होती है। मतलब समुच्चय में जब अवयव को लिखेंगे तो एक अवयव को एक से अधिक बार नहीं लिखना होता। दूसरा है, समुच्चय अवयवों में कम से कम एक गुण समान होता है। तीसरा, समुच्चय को अंग्रेजी वर्णमाला के बड़े अक्षरों से निरूपित किया जाता है, जैसे कि A, B, C, X, Y, Z इत्यादि। समुच्चय के सदस्यों को अवयव कहते हैं। इन्हें सामान्यतः अंग्रेजी वर्णमाला के छोटे अक्षरों से प्रदर्शित किया जाता है, जैसे कि A, B, C, X, Y, Z इत्यादि। यदि X समुच्चय A का सदस्य है तो हम कहते हैं X समुच्चय A में है, या फिर X belongs to A ऐसा हम कहते हैं। और इसके लिए ग्रीक अक्षर का इस्तेमाल किया जाता है, X belongs to A इस तरीके से लिखा जाता है। समुच्चय को निरूपित करने की दो विधियां हैं। पहला है रोस्टर या सारणी रूप, जिसे टेबुलर फॉर्म या रोस्टर फॉर्म भी कहते हैं, और दूसरा है समुच्चय निर्माण रूप या सेट बिल्डर फॉर्म। तो पहले को देखते हैं। रोस्टर रूप में समुच्चय के सभी अवयवों को सूचीबद्ध करके लिखा जाता है। सारे अवयवों को सर्पाकार कोष्टक के अंदर कॉमा या फिर अर्धविराम के चिन्ह का उपयोग करके लिखा जाता है। उदाहरण के तौर पर अंग्रेजी वर्णमाला के सभी स्वरों का समुच्चय, यदि हम इसे कैपिटल ए से प्रदर्शित करें तो हम लिखेंगे capital A equal to A E I O U, ये सर्पाकार कोष्टक के अंतर्गत आएगा। दूसरा उदाहरण लेते हैं, सात से छोटी सम संख्याओं का समुच्चय।
अब सम संख्याएं कौन कौन सी होती है? दो, चार, छह, आठ, दस। प्रश्न में क्या कहा गया है? सात से छोटी सम संख्या। तो हमें क्या मिलेगा? यदि इस सेट को हम कैपिटल बी से प्रदर्शित करें तो हम लिखेंगे capital B equal to two four six, ये तीन अवयव आएंगे इसमें। दूसरा है समुच्चय निर्माण रूप या सेट बिल्डर फॉर्म। समुच्चय निर्माण रूप में किसी समुच्चय के सभी अवयवों का गुणधर्म समान होता है जो समुच्चय के बाहर के अवयवों में नहीं होता। जैसे कि capital A equal to A E I O U, इस पर हम विचार करें तो हम ये पाएंगे कि समुच्चय के जो अवयव हैं वो अंग्रेजी वर्णमाला के स्वर हैं। तो इस तरीके से इन सभी अवयवों में एक गुणधर्म समान है। तो हम इस तरीके से लिखेंगे capital A equal to X such that X belongs to अंग्रेजी वर्णमाला के स्वर, या फिर हम ये कहेंगे कि A equal to X, X अवयव है अंग्रेजी वर्णमाला के स्वर का। समुच्चय का गणनांक या फिर कार्डिनलिटी ऑफ अ सेट। किसी समुच्चय में उपस्थित अवयवों की संख्या को उस समुच्चय का गणनांक या कार्डिनलिटी ऑफ that set कहा जाता है। जैसे कि capital A equal to A E I O U, तो यहां पर हम देखें तो ये सेट ए है, इसमें पांच अवयव हैं, तो इसे लिखा जाएगा cardinality of A equal to five या फिर N of A equal to five. चलिए कुछ प्रश्नों पर चलते हैं। इसमें हमें यह बताना है कि दिया गया जो संग्रह है वह समुच्चय है या फिर नहीं। पहला, भारत के दस सबसे अधिक प्रभावशाली लेखकों का संग्रह। तो यहां पर प्रभावशाली लेखकों का संग्रह कहा गया है, तो ये प्रभावशाली है इसे हम परिभाषित नहीं कर सकते, यह व्यक्ति दर व्यक्ति अपने मतों के अनुसार बदलता रहता है। तो इस तरीके से ये जो पहला कथन है यह समुच्चय को नहीं दर्शाता है या फिर यह समुच्चय नहीं है। दूसरा, दो सौ से कम सभी प्राकृत संख्याओं का संग्रह। प्राकृत संख्याएं स्टार्ट होती है एक, दो, तीन यहां से, और ये कहां तक? दो सौ से कम। इसका मतलब है आखिरी जो अवयव होगा वो एक सौ निन्यानवे होगा। तो इस तरीके से इसमें जो अवयव हैं वो सुपरिभाषित हैं। तो यह जो कथन है या दो सौ से कम सभी प्राकृत संख्याओं का जो संग्रह है यह समुच्चय है। तीसरा, लेखक प्रेमचंद द्वारा लिखित उपन्यासों का संग्रह। तो यह भी सुपरिभाषित संग्रह है। जैसे कि यहां पर स्पेसिफिक है कि प्रेमचंद के द्वारा लिखी गई उपन्यास, तो प्रेमचंद भी एक अद्वितीय व्यक्ति हैं और उनके द्वारा लिखी गई उपन्यास यह भी अपने आप में अद्वितीय है। अगला प्रश्न है, विश्व के सर्वश्रेष्ठ ग्यारह हॉकी खिलाड़ियों का संग्रह। अब ये सर्वश्रेष्ठ कहा गया है तो सर्वश्रेष्ठ को नापने का कोई पैमाना नहीं है, तो इस तरीके से यह जो संग्रह है यह समुच्चय का उदाहरण नहीं है।
सभी समपूर्णांकों का संग्रह, यह समुच्चय का उदाहरण है, क्योंकि पूर्णांक, सम पूर्णांक संख्याएं अपने आप में परिभाषित है, तो इस तरीके से उसका जो संग्रह बनेगा यह सुपरिभाषित संग्रह होगा। 100 से कम सभी प्राकृत संख्याओं का संग्रह, तो पूर्व की भांति यह भी सुपरिभाषित संग्रह है।
तो अब हम देखते हैं कुछ मानक समुच्चय। तो उसमें से पहला है सभी प्राकृत संख्याओं के समुच्चय को हम कैपिटल एन से प्रदर्शित करते हैं, और आप ये जानते हैं कि समुच्चय के अवयवों को सर्पाकार कोष्टक के अंतर्गत लिखा जाता है। तो हमने यहाँ पर लिखा है n equal to one two three and so on, इस तरीके से आगे भी संख्याएं बढ़ती जाएंगी। दूसरा है सभी पूर्णांक संख्याओं के समुच्चय को कैपिटल Z से रिप्रेजेंट करते हैं या प्रदर्शित करते हैं, और इसमें सारी ऋणात्मक पूर्णांक संख्याएं, धनात्मक पूर्णांक संख्याएं और साथ में शून्य भी शामिल होता है। तीसरा है सभी परिमेय संख्याओं के समुच्चय को capital Q equal to x such that x equal to p by q where q is not equal to zero and p q belongs to Z, इस तरीके से प्रदर्शित किया जाता है। तो पहला इसका हम तात्पर्य समझते हैं। तो ये जो परिमेय संख्या है q, ये p by q के फॉर्म पे होता है, जहां पर q का मान शून्य नहीं हो सकता है। जैसे ही q का मान शून्य होगा वह संख्या अपरिभाषित हो जाएगी। और ये जो p और q है ये पूर्णांक संख्याओं के समुच्चय का कोई अवयव है, जैसे कि एक बटे दो, चार बटे तीन, पांच बटे ग्यारह, इस तरीके से हम अनगिनत संख्याएं लिख सकते हैं। चौथा है सभी वास्तविक संख्याओं का समुच्चय जिसे कैपिटल आर से प्रदर्शित किया जाता है। आपने पिछली कक्षा में संख्या रेखा का अध्ययन जरूर किया होगा। संख्या रेखा पर स्थित सारे बिंदुओं का जो समुच्चय है या फिर वो, वो सारे बिंदु जहां पर हम अंकों को प्रदर्शित कर सकते हैं, उन सब का समुच्चय जो है वो कैपिटल आर है, जिसे वास्तविक संख्याओं का समुच्चय कहा जाता है। पांचवा है सभी काल्पनिक या सम्मिश्र संख्याओं का समुच्चय, इसे कैपिटल सी से रिप्रेजेंट करते हैं, C equal to x plus iota y, जहां पर x और y जो है वो वास्तविक संख्याएं हैं। तो इसका अध्ययन हम आगे करेंगे। ये जो हमने पांच अलग-अलग मानक समुच्चय देखे हैं, इन सब में एक महत्वपूर्ण संबंध होता है, वह यह कि n जो होता है वह सबसेट होता है z का। इसका मतलब ये कि z के अंदर में हम एक और सेट बना सकते हैं जो कि सेट ऑफ नेचुरल नंबर या प्राकृतिक संख्याओं का समुच्चय होगा। उसी तरीके से z जो है वो q का सबसेट होता है, q मतलब परिमेय संख्याओं के समुच्चय का सबसेट होता है। और ये जो q होता है वो
आर जो कि वास्तविक संख्याओं का समुच्चय है उसका एक सबसेट होता है या उप समुच्चय होता है। और सबसे बड़ा जो समुच्चय है वह है काल्पनिक या सम्मिश्र संख्याओं का समुच्चय। तो आर भी इस सेट का सबसेट या उप समुच्चय होता है।
अब प्रश्नों पर चलते हैं। प्रश्न में दिया गया है यदि ए एक सेट है और इसमें जो एलिमेंट है वो है two four six eight ten twelve fourteen sixteen eighteen और ट्वेंटी, तो हमें रिक्त स्थानों की पूर्ति करना है। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए और हमें बिलोंग्स टू और डज not belongs to ये दो चिन्हों का इस्तेमाल करना है। तो उसमें से पहला है फाइव और ए। तो देखिए ये है बिलोंग्स टू या अवयव है, इसका यह प्रतीक है। तो देखिए पाँच इसमें है क्या? नहीं है, तो इसे हम लिखेंगे does not belongs to A. Five does not belongs to A या फिर पाँच समुच्चय ए में शामिल नहीं है। इसी तरीके से इसका जो दूसरा प्रश्न है ये है सिक्स और ए। तो देखिए यहाँ पर ये सिक्स है तो हम लिखेंगे सिक्स बिलोंग्स टू ए या फिर सिक्स समुच्चय ए में शामिल है। इसका तीसरा प्रश्न है टेन और ए। तो यहाँ पर टेन उपस्थित है, इस वजह से हम लिखेंगे टेन बिलोंग्स टू ए। और चौथा प्रश्न नाइनटीन और ए। देखिए सिक्सटीन है, फिर एटीन है, एटीन के बाद में ट्वेंटी है, नाइनटीन नहीं है, तो हम लिखेंगे nineteen does not belongs to A या फिर नाइनटीन समुच्चय ए में शामिल नहीं है। अगला प्रश्न है समीकरण x square plus five x plus six equal to zero का हल समुच्चय रोस्टर रूप में लिखिए। तो रोस्टर रूप में का मतलब है सारे अवयवों को हमें सर्पाकार कोष्टक के अंतर्गत लिखना है। तो चलिए पहले तो हम इस प्रश्न में जो समीकरण दिया गया है x square plus five x plus six, इसे हम हल करते हैं। सूत्र विधि से भी कर सकते हैं या फिर गुणनखंड विधि से भी इस प्रश्न को हल करके x का हम मान ज्ञात कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर वन है और यहाँ पर सिक्स है, दोनों का गुणा करेंगे तो आएगा सिक्स। सिक्स को ऐसे दो भागों में डिवाइड करना है या तोड़ना है कि जिसके गुणा करने पर हमें सिक्स मिलना चाहिए और जोड़ने या घटाने पर पाँच मिलना चाहिए।
तो ये है थ्री और two, plus three plus two दोनों को ऐड करेंगे तो मिलेगा प्लस फाइव, और थ्री और टू का जब गुणा करेंगे तो आपको मिलेगा प्लस सिक्स। तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं x square plus three x plus two x plus six equal to zero. प्रथम दो पद और अंतिम दो पद का जोड़ी बना लेंगे। प्रथम दो पद में x common है तो आप लिखेंगे x to x plus three. Similarly इसमें टू कॉमन है तो आप टू कॉमन लिख लेंगे तो x plus three equal to zero. दोनों पदों में x प्लस थ्री ये कॉमन है, अब ये x और ये plus two equal to zero. दो अलग अलग पदों का गुणनफल शून्य है तो लिखेंगे x plus three equal to zero या फिर x plus two equal to zero. तो यहाँ से मिलेगा x equal to minus three या फिर x equal to minus two. तो यहाँ पर x square plus five x plus six का हल जो है इसे हम लिखेंगे माइनस थ्री माइनस टू, और मान लेते हैं कि ये सेट है कैपिटल ए, तो लिखेंगे capital A equal to minus three minus two. ये ऑर्डर पर निर्भर नहीं करता, आप लिखना चाहें तो इस तरीके से भी लिख सकते हैं, माइनस टू माइनस थ्री भी लिख सकते हैं, और यही इस प्रश्न के लिए उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित समुच्चयों को समुच्चय निर्माण रूप में लिखिए। पहला प्रश्न है, पहला प्रश्न है टू, फोर, एट, सिक्सटीन और थर्टी टू। तो समुच्चय निर्माण रूप में हम कोई एक सेट का नाम दे देते हैं कैपिटल लेटर का इस्तेमाल करके, और फिर लिखते हैं उसका एक अवयव माना x है, और x जो है वह एक गुणधर्म रखता है। तो मान लेते हैं कि ये प्रॉपर्टी है p of x, तो यहाँ पर उस गुणधर्म को हम लिखते हैं। तो यहाँ पर देखिए कि ये टू, फोर, एट, सिक्सटीन और थर्टी टू, ये टू और इसको आप लिख सकते हैं टू का पावर टू, फिर इसे आप लिख सकते हैं टू का पावर थ्री, सिक्सटीन को लिख सकते हैं टू का पावर फोर, और थर्टी टू को लिख सकते हैं आप टू का पावर फाइव। तो इन सब में एक गुणधर्म ये है कि दो का जो घात है वो एक एक करके बढ़ रहा है, और ये एक से लेकर के पाँच तक का है। तो इसे हम इस तरीके से लिख सकते हैं, माना कि यह जो समुच्चय है ये ए है और इसका जो अवयव है वो x है, और x इस प्रकार है कि ये टू का पावर n के इक्वल है, और ये जो स्मॉल n है ये प्राकृत संख्याओं के समुच्चय का अवयव है, और n का जो मान है वह पाँच के बराबर और पाँच से छोटा है। Small n belongs to N का मतलब है पूर्णांक संख्या मिल रही है आपको one two three four five, up to five मिल रही है। तो पहली बार जब आप n equal to one put करेंगे तो मिलेगा ये, टू पुट करेंगे तो ये मिलेगा, थ्री पुट करेंगे तो ये मिलेगा, फोर पुट करेंगे तो ये मिलेगा और फाइव पुट करेंगे तो ये मिलेगा। फाइव से इसकी वैल्यू जो है फाइव से आगे नहीं बढ़ सकती। तो इस तरीके से इस प्रश्न के लिए ये उत्तर है। इसमें हमने इस समुच्चय को निर्माण रूप में लिखा है। चलिए दूसरे प्रश्न पर चलते हैं, जहां पर है one four nine up to hundred. तो इसमें देखिए कि ये आप इसको वन का स्क्वायर लिख सकते हैं, फोर को आप टू का स्क्वायर लिख सकते हैं, नाइन को आप थ्री का स्क्वायर लिख सकते हैं। इस तरीके से टेन का स्क्वायर करेंगे तो आपको मिल जाएगा हंड्रेड। तो हर एक इन सब अवयवों में एक गुणधर्म होगा जो कि दोनों सब में उभयनिष्ठ होगा, तो उसे हमें पहचानना है। तो देखिए ये जो संख्या है ये वन टू थ्री फोर फाइव ऐसे अप टू जा रही है टेन, और सबके घात में टू है या फिर स्क्वायर है। तो मान लेते हैं कि ये जो समुच्चय है ये बी है, उसका एक अवयव है x, और x इस प्रकार है कि वह n का घात दो है और n जो है वो प्राकृत संख्याओं के समुच्चय का एक अवयव है। साथ ही ये n का मान दस से छोटा या उसके बराबर है। देखिए n belongs to n, it, it means n equal to होगा one two three four five six seven eight nine up to ten, n is less than और इक्वल टू टेन, n का मान टेन या उससे छोटा हो सकता है। तो जब n equal to one होगा तो आपको ये मिलेगा, n equal to जब टू पुट करेंगे तो ये संख्या मिलेगी, n equal to three put करेंगे तो ये संख्या मिलेगी, और n equal to ten put करेंगे तो आपको ये लास्ट वाली संख्या मिलेगी। तो ये इस प्रश्न के लिए उत्तर है। निम्नलिखित समुच्चयों को सूचीबद्ध रूप में लिखिए। तो इसमें से पहला प्रश्न है ए का अवयव है x और x एक पूर्णांक है तथा six is less than x is less than ten। तो ये जो x का मान है छः और दस के बीच में है, ना तो छः हो सकता है और ना ही दस हो सकता है। दूसरी बड़ी बात कि यह एक पूर्णांक है। तो देखिए हम लिखेंगे छः के बाद कौन सी संख्या आएगी, आएगी सात, आठ, नौ और दस नहीं आएगी क्योंकि यहाँ पर लेस देन का साइन है। अगर यहाँ पर और इक्वल टू का साइन लगता तब यहाँ पर दस शामिल होता। तो इस तरीके से सेट ए जो हमें मिलने वाला है ये है सेवन एट नाइन, इसमें तीन एलिमेंट है। दूसरा प्रश्न है b equal to x such that x वर्ष का एक ऐसा महीना है जिसमें 30 दिन होते हैं। तो ऐसे जो महीने हैं वो है अप्रैल, तो इसे हम लिखेंगे बी इक्वल टू यहाँ पर सेट का एलिमेंट अप्रैल, जून, इसके बाद आता है सितंबर और लास्ट में नवंबर। तो ये सिर्फ चार महीने हैं जिसके कि महीने में तीस दिन होते हैं।